हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं रवा इडली, वो भी दाल से भरी हुई स्टफिंग के साथ। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है ये, जितनी बाहर से क्रिस्पी बनती है अंदर से उतनी ही सॉफ्ट। आप चाहें तो इसे स्वीट सॉस या तो स्पाइसी चटनी के साथ भी खा सकते हैं।
वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे निवेदन है कि अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपकी अपनी चैनल कुक विथ mahii को सब्सक्राइब कीजिए।
सबसे पहले एक बाउल में ले लीजिए रवा। रवा उतना ही लीजिए जितनी आपकी क्वांटिटी में बनाना हो। ये समझिए तीन लोगों के लिए इनफ रहेगा। उसमें डाल देना है दही और ग्रीन चिली हमने कट करके डाल दिया था और थोड़ा सा नमक। फिर ऊपर से बस पानी डाल के और ऐसा बैटर रेडी कर देना है। इसे 10 से 15 मिनट तक हम ढक के रखेंगे जब तक हमने ली है चना दाल। चना दाल को ऑलरेडी हमने सोक करके रखा था। अगर आपको अर्जेंट बनानी हो तो बस पाँच मिनट तक गर्म पानी में बॉईल कर दीजिए। बस उस इसमें डाल दीजिए दो ग्रीन चिली, थोड़े से गार्लिक और ऊपर से डाल दीजिए जीरा, नमक और हींग ज़रूर डालिएगा। इससे दाल में जो एकदम सोखा सी स्मेल आती है बहुत ही बढ़िया आती है। ट्राई कीजिएगा पानी कम डालें क्योंकि इसके हमने ऐसे स्टफ़ थोड़ी जाड़ी ही रहने देनी है। बस हमने ये छोटे-छोटे इडली के पैन ले लिए थे और छोटे-छोटे बाउल में अच्छे से ऑयल ग्रीस कर लिया है ताकि ये इजीली निकल के आ पाए। अब हमारा इडली का बैटर अच्छे से रेडी हो चुका है। उसमें डाल दीजिए इनो। इनो या तो बेकिंग सोडा पूरी तरह से ऑप्शनल है, कुछ भी डालेंगे इडली एकदम सॉफ्ट बनने वाली है। बस ये छोटे-छोटे पैन में हमने ये बैटर डालना है, लेकिन अभी फ़िलहाल थोड़ा सा कम ही डालना है। बस ऊपर से ये चने दाल का जो हमने स्टफिंग बनाया था वो डाल लीजिए। देखिए पानी कम है तो ये कितना अच्छे से ऐसे बन जाता है। क्वांटिटी कम या ज़्यादा आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसकी जगह पे मसाले दाल बॉयल आलू की भी डाल सकते हैं स्टफिंग। बस ऊपर से अगेन इस बैटर से हमें कवर कर देना है और एकदम अच्छे से सारे बैटर को रेडी कर देना है। अब इसे और स्पाइसी बनाने के लिए हमने ऊपर से थोड़ी सी रेड मिर्ची का पाउडर स्प्रिंकल किया था। अगर आपके बच्चे छोटे हैं तो प्लीज़ इसे अवॉइड कीजिएगा और ग्रीन चिली भी मत डालिएगा वरना उन्हें तीखा लग सकता है। बस इसे हमने ऑलरेडी क्या किया, स्टीम बैटर को हमने गर्म करने रख दिया था, इसलिए बस उसमें रख देना है। दस मिनट भी नहीं लगेंगे, ये फटाफट स्टीम होके एकदम फूल जाती है। देखिए कितनी बढ़िया से फूल गई है और स्टिक डाल के चेक कर सकते हैं, ये नहीं चिपक रही है, मतलब एकदम अच्छे से रेडी है। पर इसे ठंडी ज़रूर कीजिएगा पहले, तो देखिए ऐसे साइड से अच्छे से निकल के भी आ जाएगी। देखिए कितनी बढ़िया सॉफ्ट लग रही। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, पर हम इसे क्रिस्पी बनाने के लिए एक पैन में हमने ओनली एक चम्मच ऑयल डाला था। बस इसे ऐसे थोड़ा सा धीमी आंच पे क्रिस्पी बनाना है। दोनों साइड से पलट पलट के क्रिस्पी बनाएंगे ताकि और मज़ेदार लगे। बस इसे दोनों साइड से हल्का हल्का पलटना है तो एकदम देखते ही मज़े। अगर आप चाहें तो इसे राई का तड़का भी लगा सकते हैं। बस इसे अब सेंटर से कट करिए।
तो सर्व करेंगी तो और अंदर का स्टफिंग एकदम खुल के भी आएगा और बढ़िया लगेगी। बस वही आपके पसंद की सॉस या चटनी के साथ खाएंगे। अगर आपके घर पे पार्टी है या अगर अचानक से गेस्ट आ जाए तो 10 मिनट में बनने वाली ये बहुत ही बढ़िया स्नैक्स रेसिपी है कि बड़ों को भी पसंद आए और बच्चे तो वैसे ही खुश हो जाते हैं। साइज आप इसकी छोटी बड़ी ज़रूर बना सकते हैं, पर ट्राई ज़रूर कीजिए।